और दोस्तों, आज फिर हाजिर है एक नई रेसिपी के साथ। आज बनाते हैं एग चीज़ से एक नई रेसिपी। बने रहिए वीडियो में एंड तक मेरे साथ। तो देखिए, इसके लिए हमने एग लिया है, चीज़ लिया है। ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। आप चीज़ कोई भी चीज़ ले सकते हैं और वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको समझ आएगा कैसे बनाएँगे। तो ये मैंने एक चॉपर लिया, आप चाकू से भी इसमें मैंने प्याज और हरी मिर्च चॉप कर ली है, काली मिर्च डाली है, अंडे डाले हैं, नमक डाला है और चॉपर में इसको अच्छे से चॉप कर लिया है मिक्स, जिससे कि एग। और फिर उसके बाद हमने लिए है कुछ वेजिटेबल, शिमला मिर्च, टमाटर और गाजर, इनको चॉप कर लिया रफली छोटा छोटा। और फिर उसमें हम मिक्स हर्ब डालेंगे और मिक्स हर्ब डालने के बाद काली मिर्च डालेंगे, मेयोनी डालेंगे और इसका एक पेस्ट बना के साइड में रख देंगे। पेस्ट बनाकर साइड में रखने के बाद अब आप इसको साइड में रख दीजिए।
अब आप
आपने जो साइड में बैटर चॉपर में तैयार किया था उसकी अब हम ऑमलेट बनाएँगे। एक नॉर्मल जो ऑमलेट होती है उस तरीके से अब हम उसे ले लेंगे जो हमने तैयार किया था पूरा बैटर। अब आप एक ऑमलेट बना लीजिए। इससे आपको एक ऑमलेट अच्छे से बनानी है। ऑमलेट बनाने के बाद फिर इसके आपको पीसेस, इसको चार पीसेस में कट कर लेना है। चार, पाँच, छः जितने भी आप पतले करना चाहें तो उतने पतले। फिर आप ब्रेड लीजिए। ब्रेड पर आपको शेजवान सॉस को अच्छे से लगाना है और उसके बाद जो हमने बैटर बनाया था मिक्स वेज का मेयोनीज डालकर, तो ये फिर इसको आप लगा दीजिए। फिर इसके बाद ऑमलेट को सेट करिए। फिर आप दूसरे ब्रेड पर शेजवान सॉस लगाइए, पिज़्ज़ा सॉस, और फिर ऐसे करके आपको तीन लेयर का करना है। आप दो लेयर का भी बना सकते हैं। फिर आप चीज़ लीजिए, इसके बीच में आपको चीज़, आप कोई भी चीज़, मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं, स्लाइस चीज़ भी, क्यूब चीज़ भी, जो चीज़ आप खाना पसंद करते हैं या जो इजी अवेलेबल मिल जाए। और फिर से आप वेज के वही जो सैंडविच का जो हमने बनाया पूरा बैटर वो करके अब आप इसको ग्रिल कर लीजिए, या तो टोस्टर पे या तवे पे। तो मैं ये मेरे पास टोस्ट पैन है गैस वाला, इसमें मैं सैंडविच पैन है, सैंडविच पैन में मैं इसको टोस्ट करूँगी। आप इसे उलट पुलट के टोस्ट कर करते रहिए और आपका ये हेल्दी सा नाश्ता बनके तैयार है। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए, बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत हेल्दी और एनर्जी से भरपूर है ये, वेज है, एग है इसमें, और छुट्टी में झटपट भागदौड़ में भी ये हेल्दी नाश्ता बना सकते हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो, लाइक शेयर।